दोस्तों स्वागत है आपका आज की हमारी इस वीडियो में दोस्तों आज की इस वीडियो में हम उन सभी Aid Defense Systems के बारे बात करेंगे जो कि भारत को अगले कुछ सालों में मिलने वाले हैं जो कि हमारे देश के future के Aid Defense System है इन में बहुत सारे Aid Defense System भारत ने खुद बनाए हैं और इन में से बहुत कम ऐसे सिस्टम हैं जो कि हम विदेश से खरीद रहे हैं तो चलिए इन सबी के बारे में जानते हैं और ये भी जानते हैं कि ये कैसे हमारे देश के Aid Defense अम्बरेला को मजबूत करने वाले हैं तो चलिए आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं सबसे पहले बात करते हैं S-PRO-100 मिसाइल डिफेंस सिस्टम के बारे में S-PRO-100 रशिया द्वारा बनाया जाने वाला एक एड डिफेंस सिस्टम है जो कि अभी तक का सबसे ज़यदा अडिफेंस सिस्टम समझ जाता है इस सिस्टम में चार मिसाइल का इस्तेमाल होता है इसमें जो सबसे ज़यदा लंबी दूरी वाली मिसाइल है वो 40N6E मिसाइल है जिसकी रेंज 400 किलोमेटर की है और इसमें दूसरी मिसाइल है 48 N6 मिसाइल जो की 200 किलो मेटर दूर से ही टारगेट को इंटरसेप्ट कर सकती है और एक मिसाइल है 9M96E2 मिसाइल जो की 120 किलो मेटर दूर से टारगेट को इंटरसेप्ट कर सकती है और इसके साथ ही इसमें एक मिसाइल है NM-N6E मिसाइल जो की 40 किलोमेटर दूर से ही टारगेट्स को इंटरसेप्ट कर सकती है इस मिसाइल डिफेंस सिस्टम के बारे में सबसे च्छादा खास बात ये है कि इसके बारे में रेशिया दावा करता है लेकिन इसके बारे में कोई भी स्पेसिफिक डेट नहीं दी गई है ऐसा हो सकता है कि अगले साल 2021 में इसकी डिलिवरिस भारत को शुरू हो जाएं इसके साथ ही हमारे देश की क्विक रेक्शन सर्फिस टू एर मिसाल डिफेंस सिस्टम भी भारत की आर्म फोर्सस को जल्दी मिलने वाला है ये क्विक रेक्शन सर्फिस टू एर मिसाल डिफेंस सिस्टम डिया डियो दोरा बनाया गया है जो कि उन्होंने भाज electronics limited और भाज dynamics limited के साथ मिलकर बनाया है ये एक all weather, all terrain surface to air missile defense system है जो कि electronic control measures के साथ भी equipped है इस missile defense system की range 25 से 30 km की है इस missile को एक truck के उपर mount किया जा सकता है और एक canister में store किया जा सकता है इस missile में mid course inertial navigation system की capability भी है जिसमें एक two way data link का इस्तिमाल किया जाता है और इसमें डिया डिया दोरा develop किया जाने वाला एक terminal active seeker भी लगाया गया है इस system में ऐसी capability है कि ये move करते हुए भी target को सर्च कर सकता है और track कर सकता है इसके साथ ही इस missile defense system की खास बात ये है कि इसका reaction time भी बहुत कम है यानि कि ये बहुत कम समय में किसी भी target को intercept कर सकता है इसके साथ ही भारत को vertical launched short range air defense system भी मिलने वाला है ये missile defense system अस्तर missile के उपर based है अस्तर missile के बारे में आप जानते हैं कि अस्तर missile हमारी Indian Air Force को मिली एक air to air missile है जिसकी range 110 km के क्रीब है ये अस्तर missile के उपर based एक system है इसके दो variant बनाए जाएंगे इसका एक variant Indian Air Force के लिए होगा और एक variant Indian Navy के लिए होगा Air Force को एक high mobility truck mounted canister based vertical launched surface to air missile defense system मिलेगा और वही नेवी को एक canister based vertically launched system मिलेगा जो कि front line warships में लगाया जाएगा हमारी नेवी की front line warships में 8 heavily modified quick reaction surface to air missile systems लगाया जाएंगे जो कि supersonic projectiles को भी engage कर सकेंगे इस missile defense system की सबसे खास बात ये है कि ये supersonic targets को भी intercept करने की शमता रखता है इस missile defense system में जो canisters का इस्तिमाल किया जाएगा वो ऐसे design किये गए हैं कि ये missiles को hot mode में भी launch कर सकेंगे यानि कि missiles की ignition कैनिस्टर के अंदर ही शुरू हो जाएगी जिसके साथ ये missile बहुत कम समय में launch की जा सकेगी और इसके साथ ही अगर multiple incoming projectiles को hit करना हो तो इन missiles को एक के बाद एक जल्दी जल्दी launch किया जा सकेगा जिससे इस missile system की effectiveness बहुत ज़्यदा हो जाती है ऐसी जानकारी है कि aster mark 1 configuration में ये missile defense system 40-50 km दूर से ही targets को intercept कर सकेगा और ये cruise missiles को तो intercept करेगा ही बलकि इसके साथ ही एक crafts UAVs और दूसरी munitions को भी intercept कर सकेगा एक बार हमारी aster mark 2 missile के develop हो जाने के बाद इस missile defense system की range और ज़्यदा बढ़ा दी जाएगी क्योंकि नई aster mark 2 missile के इस्तेमाल से इस missile defense system की range 80 km के करीब हो जाएगी इसके साथ ही भारत को बहुत जल्द XR Sam system मिलने वाला है XR Sam system भारत का S-400 missile defense system माना जाता है XR Sam system के बारे में ऐसा कहा जाता है कि ये भारत का खुद develop किया गया एक next generation long range aid defense system है जो की S-400 missile defense system के साथ comparable है इस missile defense system के बारे में ऐसा दावा है कि इसकी maximum range 350 km के करीब होने वाली है ऐसी confirmation मिली है कि भारत एक very long range surface to air missile defense system की उपर काम कर रहा है जिसकी पहले तो reported range 200 km की थी लेकिन बाद में ऐसी जानकारी दी गई है कि इसकी maximum range 350 km के करीब होने वाली है का इस्तिमाल करेंगी जिससे इस missile को जड़ा लंबी दूरी की range मिलेगी इस missile defense system के बारे में ऐसी जानकारी है कि ये 350 km की range की उपर बड़े targets जैसे की bombers, air walks और mid air refuelers को target कर सकेगा और उसके साथ ये fighter aircraft जतने बड़े targets को 200 km दूर से ही intercept कर सकेगा ये canister based transport table truck based launcher system होगा जिसे की कहीं भी transport किया जा सकेगा जैसे की S-400 missile defense system को किया जा सकता है इस missile defense system के बारे में अगर हम बात करें तो इसके बारे में ऐसी जानकारी है कि जो इसको बनाने के लिए ज़्यातर टेकनालोजी हमें चाहिए उसमें से बहुत सरी टेकनालोजी काफी हद तक develop कर ली गई है और ऐसा हो सकता है कि अगले साल ही हमें इस missile defense system का पहला टेस्ट देखने को मिल सकता है और 2025 तक इसको हमारी Indian Air Force में इंडक्ट करने का प्लैन है इसके साथ ही हमारा देश अकास नेक्स जनरेशन missile के उपर काम कर रहा है ये एक next generation surface to air missile defense system है और इस missile defense system के बारे में ऐसी जानकारी है कि ये पहले से मौजूद अकास missile system से कोई भी system या component बोरो नहीं करता है इसमें रैम जेट propulsion system का इस्तेमाल नहीं किया जाता है बलकि इसमें एक dual pulse rocket motor का इस्तेमाल किया जाएगा जिससे ये missile पहले missile के मुकाबले में 50% हलकी हो जाएगी जिससे इसकी mobility काफी बढ़ जाएगी अकास next generation system में एक AESA based seeker होगा और एक truck based 3D AESA radar होगा जो कि tracking and guidance के लिए इस्तिमाल किया जाएगा mobility को improve करने के लिए कास next generation में भी एक canister based long system का इस्तिमाल किया जाएगा जो कि एक road mobile launcher होगा अकास next generation की range भी improved होगी ऐसी जानकारी है कि इसकी range 50 km से ज्यादा होने वाली है इस missile defense system के बारे में ऐसी जानकारी है कि इसकी testing भी 2021 में हो जाएगी क्योंकि इसमें जो dual pulse rocket motor का इस्तिमाल किया जाता है उसकी technology को हमने पहले ही demonstrate कर लिया है और perfect भी कर लिया है क्योंकि हमारी root drama missile में भी इसी technology का इस्तिमाल किया जाता है इसके साथ ही भारत की anti-blistic missile defense shield भी अभी तयार है भारत का anti-blistic missile defense program हमारे देश का एक बहुत ज़दा important program है इस program में हमारे देश को ऐसी shields मिलने वाली है जिसके इस्तेमाल से हम दुश्मन दवराज चलाई गई बलिस्टिक missiles को भी intercept कर सकेंगे इस सिस्टम को हमारे देश के ज़रूरी शेहरों और ज़रूरी installations को protect करने के लिए इस्तेमाल किया जाएगा ये एक double tied defense system है जिसमें दो land और sea based interceptor missiles का इस्तेमाल किया जाएगा जिसमें पृत्वी aid defense missile है जो की high altitude intersection के लिए इस्तेमाल की जाएगी और एक advanced aid defense missile है जो की lower altitude intersection के लिए इस्तेमाल की जाएगी यब ये system पूरी तरें develop हो जाएगा तो ये 5000 km दूर से launch की गई किसी बिलिस्टिक missile को intercept करने के लिए केबल होगा इस system में early warning and tracking radars का एक overlapping network होगा और इसके साथ ही command and control post का भी एक बहुत बड़ा network होगा ऐसी जानकारी है कि इस missile defense system program का पहला phase अभी complete है और ये अभी हमारे देश के national capital के उपर install करने के लिए भी तयार है क्या ये system में भी install हो गया है या नहीं इसके बारे में जानकारी अवेलिबल नहीं है इस missile defense program के दो phase है इसके दूसरे phase में ऐसी missiles develop की जाएंगी जो की 5000 km दूर से launch कीगी बिलिस्टिक missiles को भी intercept कर सकेंगी ये नई missile अमेरिका के terminal high altitude area defense third missile defense system जैसे ही काम करेंगी ये missiles hypersonic speeds के उपर travel करेंगी और इनको ऐसी radars की जूरत होगी जो की 1500 km दूर से ही किसी भी target को successfully intercept कर सकेंगी इसके second phase के install होने के बाद भारत को एक बहुत ज़्यदा powerful missile defense shield मिलेगी जो की भारत को protect करने के लिए fully capable होगी तो दोस्तो आज किस वीडियो में इतना ही गराब को ये वीडियो अच्छी लगे तो आप इसको जूरू लाइक और शेयर करें थैंक्स पर वाचिंग इस वीडियो जै हिंद जै भारत